Pitra paksha में करें इन चीजों का दान, पितृ दोष होगा दूर। इस साल पितृ पक्ष 29 सितंबर से शुरू हो रहे हैं और इसका समापन 14 अक्टूबर को होगा। श्राद्ध पक्ष में पितरों का तर्पण करने से बहुत पुण्य मिलता है। इन दिनों कुछ वस्तुओं का दान करने से महापुण्य की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं कि पितृ पक्ष में किन चीजों का दान करना चाहिए।
श्राद्ध के दौरान काले तिलों का दान करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार काले तिलों का दान करने से संकट और विपदाओं से रक्षा होती है। पितृपक्ष के दौरान चांदी की वस्तुओं का दान करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। चांदी का संबंध चंद्र ग्रह से होता है।
पितृ या श्राद्ध पक्ष में गुड़ का दान करने से पितरों को विशेष शांति प्राप्त होती है। गुड़ का दान करने से घर का क्लेश दूर हो जाता है और पितृ शांत रहते हैं। धार्मिक ग्रंथों में गाय को माता माना गया है। पितृ पक्ष में गाय के घी का दान करना फलदायी माना जाता है। इसके दान से पितृ खुश हो जाते हैं। पितृ पक्ष में अन्न का दान करने से पितरों को तृप्ति मिलती है। अन्न में आप गेहूं और चावल का दान शामिल करें। कहावत में कहा जाता है कि नमक का कर्ज कभी नहीं भूलना चाहिए। नमक का दान किए बिना कभी भी दान पूरा नहीं माना जाता है। जूते और चप्पल का दान करने से आने वाली समस्याओं और कुंडली के दोषों से बचा जा सकता है। इसी वजह से पितृ पक्ष में जूते चप्पल का दान करना चाहिए। आप भी पितृ पक्ष के दौरान इन चीजों का दान करके पितरों की नाराजगी दूर करके उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं।